जैशी किष्णा कैसे हैं भक्तो आप सब आई हो पच्छे ही होंगे मैं संगीता शल्मा बस्ती बजलिया के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं तो आज भक्तो आज हमारे कृष्णा बनेंगे मनिहारी के रूप में आएंगे ये रादा जी को चूड़ी बेचने तो अब हम इनको तैयार कर देते हैं ताकि रादा राणी ने पहचान मिले फिर भी वह पहचान तो लेती है वाल ये तो प्रिश्णा है तो आज ये जाएंगे चूड़ी बेचने मनिहारी के रूप में रादा जी को चूड़ी पैनाएंगे आज ये अब इनको कोई पहचान ना सके ताकि ये इस तरी के से त्यार होई है तो देख सकते हैं आप इतने सुंदर लग रहे हमारे कृष्णा मनिहारी के रूप में रैडी हो रहे हैंगे अपना दूंगी में इनको ना थे बुड़ा देते हैं उनको इनकी शॉल तो ये बन गई है मनिहारन मनिहारन मनिहारी बने चुक है आज ये चूड़ी बेचने जाएंगे आज ये चूड़ी वाले बनें गे मनिहारी ताकि राधा जी इंट चूड़ी लेने आए तो मोवन कि एक टोक्री लगा दे टैन कि आखिए चूड़ी बेचने जाएं और एक हमने लगादी इनकी दो फैंसी चूड़ी लगा दिया तो यह चूड़ी वाले बनेंगे आज मनिहारी बन चूड़ी आएंगे तो आप यह देख सकते हैं हमारे कृष्णा ने रख लिया है चूड़ी का बाउल और जा रहे हैं यह चूड़ी बेचने रादा जी को बोल रहे हैं मनिहारी आगया गरी में चूड़ी ले लो चूड़ी अब यह उपर से दिखाना है दिखा रिखल तैंव में यह ग्रता है अब यह जा रहे हैं राधस जी को चूड़ी पनाने जा रहे हैं अर Ma Daadhar जी यह चुकी है और यह हमारे चोटे लडू बाबू तो यह आज राध्दा बनियों बैठी हैं तो जो मनिहारी आएंगे तो दोनों को चूड़ी पनाएंगे पिर अब हमारी मन्यारी जा रही है रादा जी को चूड़ी तो हमारे कृष्णा पनाएंगे रादा जी को चूड़ी तो रादा जी देख रही है चूड़ी की कौन सी पैननी है तो हमारे कृष्णा पनाएंगे रादा जी को चूड़ी पनाएंगे अब ये मैंने हाथ लगवा दिया है अपने कृष्णा का मनिहारी का भेस बनाया शाम चूड़ी बेचने आया मनिहारी का भेस बनाया शाम चूड़ी बेचने आया यह बैटे बने वह हैं तो अब इनको भी चूड़ी बना दिये हमारे कृष्णा ने तो हमारी राधा जी ने इनको पहचान लिया है कि यह तो कृष्णा है चलिया कावेस बनाया शाम चूड़ी बेचे ने आया तो अब तो आपको पता ही है कि खिचड़ी मौपसव चल रहा है तो आज हम लगाएंगे अपने कृष्णा को खिचड़ी का भोग भी लगाएंगे तो आप यह नए नए रूप बदलते ही रहते हैं सभी कोई पता होगा तो आज हमारे काना जी ने मन्यारिन का भेस बनाया है राधा जी को चूड़ी बिनाने आये हैं तो अब हम खिचड़ी बनाएंगे तब उसका भोग लगाएंगे तब आपको आपके सथ हम भोग भी शियर करेंगे तो हमारे कृष्णा का काफी सुन्दर रूप लग रहा है मन्यारी के भेस में भी और हमारी राधारानी तो लगी रहे हैं भोत ही सुन्दर और ये भी चोटे लड़ू बावू भी राधारानी बनी बैट ये कितनी क्यूट सी लग रहे हैं तो हमारे लड़ू गोपाल जी ने राधारानी जी चूड़ी पेना दिया है और तीम को भी पेना दिया है और अपने जोली भी साथ में लेके आएं अपनी ये रख्योई है ए तो ये पडस मगर ये लेके आएं अपनी जोली भी चलि आता में है बनाया शाम चूड़ी बेखने आया तो अब देख सकते हैं शाम चूड़ी बेखने आया राधा जी को और राधा जी तो मैं कर लूँगी अपने कृष्णा की और राधा रानी जी की आरती कर लूँगी फिर मैं लगाऊंगी भोग मैंने खिच्री बनाई आज तो आज मैंने में बनाया खिचडी महोसव और हम में लगा दूँगी खिचडी का भोग लगा देंगे हम भोग तो हमने बनाई ये खिचडी अपनी राधरानी जी के लिए अपनी ठाकुरू जी के लिए और मीठे में बनाया गाजर का हलवा और हमने रख दिया गूड और रख दिया जल और तुलसी पत्ता भी डाल दिया हम रख देंगे इनके पास 10 15 मिट के लिए ने के पास रख देंगे ये भोग को पाल जी लट ली हमारे खिच्श्ण सभी भुक स्विकार कर लेंगे और मंदिर के लिए भी थाली तग्यार कर लिए हमने मंदिर में रख देंगे तो यहीं थी आज की वीडियो अगर आप तो हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें राधे राधे जैशी किष्णा मिलेंगे आपसे नैस किष्णा